हलो प्रेंट स्वागत आपका अमारी यूटूब चैनल सिव टेक स्मार्ट में आज आप लोगों के लिए एक्सपेंसिव नहीं आज एक बजक लेप्टोप की करने जा रहा हूं अन्बोक्सिंग और अगर आप लोगों को एक नॉर्मल यूज के लिए अगर लेप्टोप पर लेप्टोप की करेंगे आज अन्बोक्सिंग और देखेंगे इसकी बिल्ट क्वालिटी और इसकी पर्फॉर्म्स वाइस कैसी अपने कुन मिलती है और आगर आप 25 था हूँ जेंट के आसपास अगर कोई लेप्टोप पर चेज करने की सोच रहे हो तो यह वाला वीडियो आपके लिए काफी उच्पूल हो रहेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं कि और आपके बोक्स को ओपन करने से पहले कर लेता हूं इसके मैनिफेक्चर की बात तो मैनिफेक्चर दी हुई है जनवरी 2021 अभी रिसेंट्ली में यह वाला मोडल लोंच हुआ है और जो बोक्स पर MRP दी हुई है वो है 29,000 और वीडियो के लाश्ट में आपको बताऊंगा यह कितने रुपक आपको मिल जाएगा बिना टाइम वेस्ट किया जल्दी सी बॉक्स को कर लेते हैं ओपन बॉक्स को करते हैं ओपन सबसे पहले मैं यहां जो HP की तरब से सील द बॉक्स कोंटेंट की बात करें तो इस टाइटिंग में मिल जाती है अपने को पावर केबिल और पावर केबिल हर बार की तरही अच्छी क्वालिटी किया ती है और यहां मैं इसके एडप्टर की बात करूँ तो 65 वोट का AC पावर अडप्टर दिया हुआ है और वही कुर् perspectives जिलोक और यहां सेंटर में दियो हुई हैं एच्छ पी की ब्रांडिं कफी लूकिंग लगरी है और कलर की में बात करों तो यहां सब्सक्राई ले पोर्ट की हुए पोर्स की बात करते हूं तो यहां आपको ले आपको मिल जाता है पावर पोट और यहां आपको के left side ports की बात करूँ तो यहाँ starting में आपको मिल जाता है RJ45 port जो आपको एक अची speed provide करवाएगा और आगे की तरफ मिलता है आपको HDMI port और इतने कम बजट के laptop में आपको मिल जाता है type C जिसे आप अपने mobile को charge कर सकते हो fast charging और यार यह features मेरे को काफी अच्छा लगा इतने कम बजट के laptop में आपको type C port मिल रहा है आगे की तरफ आपको मिलते है LED इंडिकेटर्स और यहाँ आपको मिल जाता है विंडो 10 का लोगो जो बता था कि आपके laptop में ओरिजनल विंडो है लेप्टोप को कर लेते हैं ओपन तो फ्रेंड्स मैंने laptop को कर लिया है open और open करते ही मैंने आज इसके on कर दिया है क्योंकि इसमें 1TB के HDD दी हुई है तो काफी टाइम लगेगा इसमें तो जब तक अपना laptop रेडि होता है boot setup रेडि होता है तब तक मैं इसके और फिसर्स की बात कर लूँ तो यहां इस्टाइटिंग में दिया हुआ है webcam और webcam आपको HD webcam मिलेगा एच्ब ट्रिवीजना HD camera with integrated durade के साथ और यहां इतने कम बजट के laptop में आपको bezels की में बात करूँ तो बिल्कुल slim bezels प्रोवाइड करवाई यह company काफी unique design लग रही है इस वाले की और keyboard की यहां में बात करूँ तो jet black full size is numerical key के साथ आपको यह मिल रहा है और यहां आपको मिल जाता है WhatsApp support जबी आपके laptop में कोई भी problem हो तो आप WhatsApp पे chatting करके आपके अपनी problem का solution करवा सकते हो और मैं इसके touchpad की में बात करूँ तो precision touchpad दिया हुआ है जो multitas supported ही और यहां आपको लास्ट में मिल जाता है Intel Pentium Gold का प्रोसेसर laptop अपना boot setup होई रहा है boot setup होते ही फिर मैं इसके performance आपको लोगों को टेस्ट कराता हूँ तो friends यहां आपने laptop का boot setup हो गया है और जो boot setup में टाइम लगा है वो है 10 minute और वो इसलिए लगे है क्योंकि इस वाले laptop में आपको SSD नहीं मिलती है इस laptop में सबसे पहले CPU की आप में बात क और memory की हमें बात करूं तो यहां आपको 4GB DDR4 2400 MHz की आपको इसमें RAM मिल जाती है यहां RAM 266 MHz की होनी चीए थी और आप इसे upgrade कर सकते हो 16GB तक RAM के आपको 2 slot इस वाले laptop में मिल जाते हैं और इस laptop में मैं HDD की हमें बात करूं तो यहां मेरे को एक सबसे अच्छा लगा क्योंकि इसमें अपने को जो company दी हुई है WD company की दी हुई है तो WD company काफी अच्छी HDD मनाती है बहुत पुरानी company है आप लोगों तो पता ही होगा C8 और WD का ही नाम आता है लास्ट में हमें बात करूं इसके GP की तो यहां आपको Intel USD graphics 2GB का आपको इसमें integrated दिया हुआ है और laptop की मैं आपको वीडियो क्वालेटी और ओडियो क्वालेटी और टेस्ट करा देता हूं कैसी क्वालेटी अपने को मिलेगी तो फ्रेंज यहां में लेप्टोप को internet access कर रहा हूं और आपके सामने चली रहा है internet access काफी अच्छी स्पीड में रही है अपने को net किया तो फ्रेंज यह था AHP का लेप्टोप जो भी रेसेंटली में लांच हुआ था और अभी मैंने इसकी performance टेस्ट की performance ठीक ही है और जो इसमें processor दिया गया है वो है Pentium Gold और इसकी मैं clock speed की मैं बात करूँ तो यहाँ 2.4 GHz दी हुई है इसी वज़े सिस लेप्टोप की जो speed आ रही है वो अच्छी आ रही है और आप लोगों तो पता ही है कि i3 10 generation के अंदर clock speed आ रही थी प्रोसेसरों की 1.2 GHz तो फ्रेंट्स जो इसमें RAM दी गई है वो च्यार्जी भी DDR4 RAM दी हुई है आप उसे अपग्रेड कर सकते हो 16 GB तक है और इस लेप्टॉप की मैं और और बिल्ट क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो बिल्ट क्वालिट और इस लेप्टॉप की मैं अगर वेट की में बात करूँ तो यहां आपको 1.8 KGB देखने को मिल जाता है और इस लेप्टॉप को मैं रिक्मेंडेड करना चाता हूँ अगर आप एक केवल बैसिक यूज के लिए लेप्टॉप पर्चेज करने की सोच रहे हो इसमें आप न इतने कम बजट के लेप्टॉप में आपको Type-C port मिल रहा है तो यह फीचर मेरे को इस लेप्टॉप में काफी अच्छा लगा इस लेप्टॉप में मैं कमी की में बात करूँ तो मैं इतने कम बजट के लेप्टॉप में कमी तो क्या ही बता हूँ लेकिन फिर भी अगर डिस प्राइजिंग की बात तो फ्रेंट्स ये मार्केट में आपको 25,000 से 26,000 के आसपास आपको मिल जाएगा और अगर आपको फिलाल वीडियो में इतना ही उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आये होगा वीडियो को लाइक शेर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूल इसी प्रगार के टेक से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ और अगर आपको इस लेप्टोप से रिलेटेड अगर कोई भी क्यूरीज हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करना थैंक्स वार वोचिंग, हेव नाइस दे, जैहिन, वान्ने मात्रम